Hello guys, SPR Education channel में आपका स्वागत है और मैं शीशपाल सिंह आज आपके सामने past continuous tense की शानदार वीडियो लेके आया हूँ, जो मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बहुत अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश की है। आप इस वीडियो को देखना और इंजॉय करना। चलो स्टार्ट करते हैं। Past continuous tense. Past continuous tense को हम hindi में अपूर्ण भूतकाल बोलते हैं। ओके, यस। जैसे पहचान, पहचान क्या है इसकी? वाक्यों के अंत में रहा था, रही थी और रहे थे शब्द आते हैं। जब आप कोई वाक्य बोलेंगे जैसे वह स्कूल जा रहा था, तो रहा था आ गया, इस तरह से ये वाक्य आते हैं वाक्य के अंत में। ओके गाइस, फिर इसको हम बनाते कैसे हैं? मैं अपनी किताब पढ़ रहा था, ठीक है, तो मैं सब्जेक्ट है, तो I was reading my book, I was reading my book. Next, अब इसमें आती है रचना, यानी कि हम स्ट्रक्चर क्या है, किस तरह से बनाते हैं इसको। जैसे ये यहाँ पर लिखा सब्जेक्ट प्लस वाज या वर, यानी कि आप या तो वाज लगाएँगे या वर लगाएँगे, इन दोनों में से एक, प्लस वर में आईएनजी और प्लस ऑब्जेक्ट। इस तरह से आप इसको बनाएँगे, बनाने की कोशिश करेंगे। आप इस फॉर्मूले को याद कर लेंगे, जैसे हम साइंस में formula याद कर लेते हैं, इसी तरह से आप इसको याद कर लेंगे। ओके, नेक्स्ट, अब ये सब्जेक्ट है सिंगुलर। सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वाज लगाते हैं। कौन कौन से सब्जेक्ट हैं? आई, ही, सी, इट, नेम और सिंगुलर। इन सब के साथ हम वाज लगाते हैं, प्लस वर्ब में आईएनजी लगाते हैं। ओके, अब इनमें आपको पता ही है, आई माने मैं होता है, ही माने वह है, सी माने वह अगर लड़की है, इट माने वह अगर कोई बेजानदार वस्तु है, नेम किसी का भी नाम हो सकता है, राम, श्याम, इस तरह से। और सिंगुलर में कोई भी एक वचन आएगा तब हम इसका प्रयोग करते हैं, वाज का प्रयोग करते हैं। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है प्लूरल। यू, वी, दे और प्लूरल, इसके साथ हम वर लगाते हैं, प्लस वर्ब में आईएनजी जोड़ते हैं। ओके, चलो देखते हैं हम वाक्य बनाते कैसे हैं। अभी आ जाओ आप, ये लिखा है मैं खा रहा था, मैं खा रहा था, तो इसकी अंग्रेजी हो जाएगी I was eating. ईटिंग होने की, खाने की, वाज लगाएँगे, हमने आई के साथ वाज लगा दिया। ओके गाइज, वे मुझे बता रहे थे, वे की अंग्रेजी होगी दे, वर, हमने वर लगाया क्योंकि ये प्लूरल है इसीलिए हमने हमने वर लगा दिया। दे वर टेलिंग मी, मी आ गया मुझे, मुझे क्या आ गया यहाँ पर। नेक्स्ट, वह स्नान कर रहा था, ही वाज बाथिंग। वह सोच रही थी, अब यहाँ लड़की है वह है, तो इसलिए हमने वह के लिए सी लगा दिया, यहाँ पर हमने वह के लिए ही लगाया है। वह सोच रही थी, she was thinking. Okay next, मैं सोच रहा था, I was thinking. वह आ रही थी, शी वाज कमिंग। वे, यह वे।
वे आ रहे थे, दे वर कमिंग। हम लिख रहे थे, वी वर राइटिंग। वे बोल रहे थे, दे वर टेलिंग। वे की दे होती है, ठीक है, वे बोल रहे थे, दे वर टेलिंग। माँ हंस रही थी तो mother was laughing, mother was laughing. और देखो नेक्स्ट, अब यहाँ पर आ जाते हैं निगेटिव सेंटेंस, यानी कि नहीं वाले वाक्य आप कैसे बनाएँगे उनको एक बार देखेंगे। वह स्कूल नहीं जा रहा था, he was not going to school. अब देखो आपको वाज नॉट यानी कि वाज के तुरंत बाद नॉट लगाना है, वाज या वर के बाद आप नॉट लगाएँगे। ओके, वह पतंग नहीं उड़ा रहा था, he was not flying the kite. वह गीत नहीं गा रही थी, she was not singing a song. मैं नहीं सो रहा था, आई वाज नॉट स्लीपिंग। मैं पुस्तक नहीं पढ़ रहा था, I was not reading book. वे बाजार नहीं जा रहे थे, they were not going to market. तुम नहीं खेल रहे थे, you were not playing.
S P R education channel को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। Thanks guys, okay bye.
Next अब देखते हैं हम क्या वाले वाक्य। देखो ये क्या वाले वाक्य हैं, क्या वाले वाक्य सूत्र। क्या वाले वाक्य में हम क्या वाले वाक्य दो तरीके से बनाते हैं, या तो क्या बीच में आ जाता है या क्या पहला आता है। इसी तरह से आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। जब क्या पहले आता है तो आप उसकी अंग्रेजी वाज वर पहले लगा देंगे, और यदि क्या आता है वाक्य के बीच में तो आप उसकी अंग्रेजी व्हाट लगाएँगे। ओके, देखो जैसे पहले सूत्र देखो, वाज या वर, इन दोनों में से एक लगाएँगे according to subject, plus subject plus verb में आईएनजी और प्लस ऑब्जेक्ट और उसके बाद क्वेश्चन मार्क। ये क्वेश्चन मार्क बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको क्या वाले वाक्यों में जरूर लगाएँगे। ओके, यस। नेक्स्ट है जैसे क्या तुम लिख रहे थे, क्वेश्चन है क्या तुम लिख रहे थे, वर यू राइटिंग। क्या तुम कूद रहे थे, वर यू जंपिंग। कूदने की जंप होती है, हमने आईएनजी जोड़ दिया। ओके, क्या माँ फल खा रही थी, मदर, मतलब वाज पहला आ जाएगा, मदर उसके बाद आ जाएगा। मदर क्यों आएगा बाद में, क्योंकि यहाँ पर सब्जेक्ट है। सबसे पहले वाज या वर प्लस सब्जेक्ट, क्योंकि मैंने सूत्र आपको बताया था, ये देखो वाज या वर प्लस सब्जेक्ट प्लस वर्ब में आईएनजी, ऑब्जेक्ट जो बचा है उसके बाद क्वेश्चन मार्क। तो देखो क्या माँ फल खा रही थी, वाज मदर ईटिंग फ्रूट्स। क्या वह भाग रहा था, वाज ही रनिंग। क्या वे समाचार पत्र पढ़ रहे थे, वर दे रीडिंग न्यूज़पेपर। वह क्या खा रहा था, अब देखो क्या यहाँ पर आ गया, अब क्या बीच, बीच में है, तो बीच में अगर क्या आता है, क्या क्यों कब कैसे, तो आप उसकी अंग्रेजी यहाँ पर लगाएँगे। ओके, जैसे इसमें क्या है, क्या की अंग्रेजी हमारे वाट लगा दी, तो what was he eating.
हम क्या पढ़ रहे थे, तो what were we, what were we reading. Okay guys, इस तरह से और आगे देखें आप सेंटेंस। आप देखो ये एक के छः वाक्य बनाने की ट्रिक है। आपको एक के छः वाक्य बनाएंगे आप, इसमें आप एक साथ कई सारे वाक्य बना लेते हैं। जैसे वह खा रहा था, ही वाज ईटिंग, वह नहीं खा रहा था, ही वाज नॉट ईटिंग, क्या वह खा रहा था, वाज ही ईटिंग, क्या वह नहीं खा रहा था, वाज ही नॉट ईटिंग, वह क्या खा रहा था, व्हाट वाज ही ईटिंग, वह क्या नहीं खा रहा था, what was he not eating. Okay guys, इस तरह से आप प्रैक्टिस करो। और ये देखो, और चाहे आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये लो इस तरह से आप ये, ये देखिए आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और उतार के आप अपने पास रखो और इसकी प्रैक्टिस करो, because practice make a man perfect. Okay, next practice के लिए मैंने आपको कुछ सेंटेंस लिखे हैं, आप इनको घर पे बनाने, बनाएं और प्रैक्टिस करें। जैसे वह दौड़ रहा था, छह वाक्य बनाने, छह का मतलब ये लिखा है कि छह वाक्य बनाने, जैसे मैंने ये बनाया ऊपर देखो, ये देखो वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, इसी सीक्वेंस में आपको वाक्य बनाने हैं। ओके, वह दौड़ रहा था, वे सोच रहे थे, तुम मेरठ जा रहे थे, तुम किताब पढ़ रहे थे, पढ़ रहे थे, खरीद रहे थे, या किताब फाड़ रहे थे, या जो भी आप सेंटेंस चाहे बना सकते हैं। हम नाच रहे थे। इस तरह से आपके ये प्रैक्टिस के लिए तीस वाक्य मैंने दिए हैं और आप अपने खुद से भी वाक्य बना सकते हैं। और इम्प्रूवमेंट करने के लिए आप ग्रामर उठाओ, अपनी ग्रामर से पास्ट कंटिन्यूअस को देखो, उसमें जो वाक्य दे रखे हैं आप उनको प्रैक्टिस कर सकते हैं। Okay guys, S P R Education channel को देखने के लिए धन्यवाद।